हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूं। मतन सीख किभाब जो के बहुत ही टेश्टी और डिलिसियस बना है। इसको बनाना बहुत ही विजी है। चलिए इसको बनाना शुर करते हैं। इसके लिए मैँने लिया है एक कप कीम लिया है मतन का। इसको बहुत ही महीन पीस लिया है और उसका जितना पानी है मैंने निकाल लिया है कि अच्छे से दो चम्मच चने का सत्तू लिया है एक चम चम चाहा Gateway मिच्च कट गरिंगे एक चम चम चुछ लाशन पे शुट लाली जब झाओर एक चुछ हुटीज लाण पॉदर एक चुछ चम चल्दी पॉडर और धनिया गॉल की पाउडर टालेंगे चम म mendption K यह सब मिक्स है मेरा आधा चमाज से थुड़ा कम डालेंगे बुलकी पाउडर और यह प्याज मैंने एक छोटा सा पारी कट करके रख लिए इसका पानी नचोड कर प्याज का अच्छे से पानी नचोड कर तब इस प्याज का पानी निकाल कर इसमें डाल देंगे और नमक सव कि अच्छे से मिक्स करके अब इसको कि इसमें तुड़ा सा पुदीना कट करके मैंने डाला है पुदीना पत्ता आपके पास अगर दानिया पत्ता हो तो इसको भी आट कर ले अब एक श्टिक लेंगे अगर आपके पास चौबिन के श्टिक हो या पेंसिल हो या किसी तरह के कबाब बनाने वाले श्टिक नहीं हो तो आप इस तरह के पाइप पर भी जूस पीने वाला पाइप पर भी इस तरह के बना सकते हैं इस तरह से मैंने इसको बना रही हूं सेम उसी प्रोसेस से अब भी बना सकते हैं तो आसा गोला लेकर इसको दबाते हुए लंबा कर लेना है ताके बीच में मेरे कवाब में खोल हो जाए ताके इस तरह से कि सिके अच्छे से कवाब सेखने पर अच्छा से मेरा कवाब बन करके तयार हो देखे किस तरह स्मेंइन इसको बना लिया है दूसरा इस तरह से बना इदर ना लिजिए पर इसमें इश्टिक अंदर डाल दीजिए, दूसरा भी इश्टिक इस तरह से इसमें डालिए, अब इसको हाथ से दबाते हुए, लंबा पतला सेप कर लेंगे, बहुत जादे पतला नहीं करना है, बहुत मोटा भी नहीं रखना है, देखे, मेरे बीच में कितना अच्छा सा होल हो गया है, इसी तरह से सारा कबाब तयार कर लेंगे, अब एक फ्राइपिन चड़ाएंगे, इसमें दो चम्मच वाइल मैंने डाला है, मस्टर्ड वाइल डाला है, और उसमें अब ये कबाब डालेंगे, जब मेरा वाइल गरम हो जाए अच्छे से तो मीडियम से थोड़ा सा सोलो रखेंगे, गैस के फिलेंगे, और एक मिनट के बाद इसको पलट देंगे, जब एक मिनट हो जाएगा, सीख जाएगा अच्छे से इस कबाब को सिखेंगे, जैस के फिलेंग को बहुत ज़्यादा लो नहीं रखना है, अब बहुत ज़्यादे हाई भी नहीं लखना है, लो से थोड़ा ज़्यादा रखें फिलेंगे, मीडियम हाई से थोड़ा कम रखें, देखें मेरा कबाब अच्छे सा सिख गया, इस दूसरे वैज को भी सेम इसी प्रोसेस से फ्राइ करेंगे एक मिनिट को बाद इसको फिर पलट डेंगे कि अब बहुत ही टेश्टी बन करके तयार होगा इस तरह से आप भी ट्राइ कीजिएगा अच्छा लगया तर लाइक कीजिए अगर शेर कीजिए इसको और अच्छे पकने के लिए आप इस तरह से पभर भी कर सकते हैं दो मिनिट के लिए ताके बहुत अच्छे से मेरा कबाब अंधर से और बाहर से पक जाए कच्छा पन नहीं रहा इसमें अच्छे सुलट पलट करते हुए सारा कबाब मैंने फ्राइ कर लिया है देखिए बहुत ही मज़ेदार कबाब बन करके तयार हो गया है अगर अच्छा लगे तो आप भी इस तरह से बनाएं इंज्वाइ कीजिए